ओम शांति। आज 2 अप्रैल 2023 है। लक्ष्मी को धन की देवी कहते हैं और सभी भक्त आत्माएं उनसे धन मांगते हैं, संपन्नता का वरदान प्राप्त करने के लिए प्रयत्न करते हैं। तो वे कौन से धन की देवी हैं, कौन सी संपदा, कौन सी संपन्नता का वरदान देते हैं? आइए इस बात को आज Slogan के द्वारा जानते हैं। जिनके पास ज्ञान का अथाह धन है उन्हें संपन्नता की अनुभूति होती है। जो धनवान होते हैं उनके लिए लोग कहते हैं कि ये व्यक्ति संपन्न है, उनका जीवन सदा संपन्नता से या भरपूर है उनका जीवन। क्यों? क्योंकि उनके पास स्थूल धन है और स्थूल धन से स्थूल सुख सुविधाएं प्राप्त कर सकते हैं। जो स्थूल चीज़ उन्हें चाहिए, उनके मन में इच्छा प्रकट होती है किसी भी स्थूल चीज़ को प्राप्त करने की, वे तुरंत ही उनके पास जो स्थूल धन है उनसे प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए लोग समझते हैं कि ये संपन्न है, बहुत सुखी है, बहुत शांति का जीवन व्यतीत कर रहे हैं। परंतु वास्तव में स्थूल धन से स्थूल चीज़ें हम खरीद सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं, परंतु सूक्ष्म संपत्ति हम स्थूल चीज़ों से प्राप्त नहीं कर सकते, स्थूल धन से प्राप्त नहीं कर सकते हैं। ज्ञान भी एक धन है, ज्ञान एक सूक्ष्म धन है और ज्ञान धन से हम अपने अंदर सूक्ष्म खजानों से भरपूर और संपन्न कर सकते हैं। सूक्ष्म खजाने अर्थात शांति, आनंद, प्रेम, सुख और शक्तियाँ। जब आत्मा ज्ञान धन से इन सब सूक्ष्म खजानों से संपन्न होते हैं, यही है यथार्थ संपन्नता। और इसीलिए लक्ष्मी को ज्ञान धन की देवी भी कहा जाता है। परंतु लोग ज्ञान धन को न समझने के कारण से स्थूल धन ही लक्ष्मी देवी से मांगते रहते हैं। अगर किसी के पास स्थूल धन से संपन्न हो उनका जीवन, लेकिन उनके पास ज्ञान धन ना हो, तो वो स्थूल धन को भी खोने की संभावना उनके जीवन में होती है। और अगर किसी के पास कुछ भी ना हो, ना घर हो, ना गाड़ी हो, ना मकान हो, न कुछ भी नहीं हो, न संबंध हो, न दोस्त हो, लेकिन उनके पास ज्ञान का धन हो तो वे उस ज्ञान के धन से आंतरिक शक्ति को भी प्राप्त कर सकते हैं और सर्व साधनों के सुख को भी, साधनों को भी प्राप्त कर सकते हैं। तो ज्ञान धन माना समझ, ज्ञान धन माना सूझबूझ। किस बात की समझ, किस बात की सूझबूझ? इस बात की समझ कि मैं कौन हूँ, स्वयं आत्मा की समझ, मेरे अंदर क्या है, मुझे क्या करना है। परमात्मा की समझ, इस सृष्टि चक्र के ज्ञान की समझ और सर्व मनुष्य आत्माओं के जो अलग-अलग संस्कार हैं उसकी समझ। जब ये ज्ञान, ये समझ होते हैं तो वे हर चीज़ को अच्छी रीति से डील कर पाते हैं, हैंडल कर पाते हैं, बिगड़ी को बना सकते हैं। कुछ ना होते हुए भी स्थूल रूप से वे अपने सूझबूझ से, अपने समझ से सब कुछ प्राप्त करने की क्षमता हो जाती है। इसीलिए वे बाह्य रूप से भले संपन्न ना भी दिखाई दे, परंतु अंदर से वे भरपूर संपन्नता का अनुभव करते रहते हैं और इसीलिए उन्हें बाह्य रूप की जो संपन्नता है उसकी इच्छाएं अंदर से पैदा नहीं होता। वे अंदर से भरपूर तृप्त संतुष्ट होने के कारण से वे दूसरों को भी अपने अनुभव के माध्यम से संपन्नता की ओर ले जाने की समर्थी उनके अंदर रहती है। इसलिए ज्ञान धन सबसे श्रेष्ठ धन है। इस धन के माध्यम से आत्मा परमात्मा सृष्टि चक्र के ज्ञान को अंदर से गहराई से समझ करके सर्व संपन्नता का अनुभव हम अपने जीवन में कर सकते हैं। ओम शांति।